साथियों, जैसा कि आप जानते ही हैं, कुमाऊं विश्वविद्यालय हो या कोई भी परीक्षा हो, जैसे हाई स्कूल और इंटर की परीक्षाएं भी हुई थी तो उसको जो है परीक्षाएं ना करा करके अन्य बेस पर उसके नंबर रख दिए गए थे। तो हर कोई यहाँ पर एक तो कोरोना की वजह से सकते में है कि परीक्षाएं होंगी नहीं होंगी। साल भर जिसने भी, चाहे कॉलेज ना भी गया हो, घर पे किसी ने प्रिपरेशन की, जो भी किया, अब वो इस इंतज़ार में है कि परीक्षाएं कब होंगी। कुमाऊं विश्वविद्यालय की परीक्षाओं की तिथियां अभी आनी शुरू हो गई हैं, तो 10 सितंबर से ये परीक्षाएं होंगी। और यहाँ पर बता दें आपको कि ये स्नातक, स्नातकोत्तर अंतिम सेमेस्टर और स्नातक अंतिम वर्ष की परीक्षाएं होंगी। कुलपति की अध्यक्षता में ये बैठक हुई है और इसमें दोस्तों ये फैसला लिया गया है। कुमाऊं विश्वविद्यालय की स्नातक, स्नातकोत्तर और व्यावसायिक पाठ्यक्रम के अंतिम सेमेस्टर की मुख्य परीक्षाएं 10 सितंबर से होंगी। इससे पूर्व एबीवीपी से जुड़े छात्र नेताओं ने परीक्षाओं की तिथि में संशोधन को लेकर विश्वविद्यालय में जमकर हंगामा किया था। इसके बाद विश्वविद्यालय ने एक माह तक परीक्षाएं स्थगित कर दी। यह देख दूसरे गुट ने इसका विरोध किया और विश्वविद्यालय के प्रशासनिक भवन में धरना प्रदर्शन कर, धरना प्रदर्शन किया। अब विश्वविद्यालय ने परीक्षाओं के संबंध में स्थिति साफ कर दी है। बृहस्पतिवार को विश्वविद्यालय मुख्यालय में कुलपति प्रोफेसर एन के जोशी की अध्यक्षता में बैठक हुई, जिसमें परीक्षाओं के संबंध में विचार विमर्श किया गया। तय किया गया कि पूर्व में 1 सितंबर से प्रस्तावित विश्वविद्यालय की मुख्य परीक्षाएं अब 10 सितंबर से होंगी। पूर्ण परीक्षा कार्यक्रम तीन, तीन सितंबर को विश्वविद्यालय की आधिकारिक वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा। इसके अलावा विश्वविद्यालय की वार्षिक पद्धति के तहत स्नातक प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों की परीक्षाएं 4 अक्टूबर से होंगी। कोरोना संक्रमण के चलते क्लिम विलंब से चल रहे विलंब से चल रहे शैक्षणिक सत्र को नियमित करने के लिए परीक्षाएं अलग से आयोजित नहीं की जाएंगी। संबंधित परीक्षाफल विश्वविद्यालय की ओर से तय मानकों और आधार पर घोषित किया जाएगा। किसी नियामक संस्थाओं के नियमों से संचालित होने वाले पाठ्यक्रमों में विश्वविद्यालय की ओर से निर्धारित उपरोक्त नियम लागू नहीं होंगे। विश्वविद्यालय के परिसर और संबंधित कॉलेजों से नए सत्र को लेकर कक्षाएं भी 10 सितंबर से ही शुरू की जाएंगी। उधर जल्द परीक्षा कराने की मांग को लेकर धरने पर बैठे छात्रों ने विश्वविद्यालय के फैसले का स्वागत किया है। छात्रों ने कहा कि प्रो, प्रोक्टर बोर्ड ने छात्र हित को देखकर हुए 2 दिन का आश्वासन दिया था। इसके बाद उन्होंने 10 सितंबर से परीक्षाएं कराने का फैसला लिया है। तो यहाँ पर 10 सितंबर के से ये परीक्षाएं होनी शुरू हो जाएंगी और पीएचडी, प्री पीएचडी की परीक्षाएं 11 सितंबर से होंगी। और उसके बाद जो है प्रवेश परीक्षा के बारे में दोस्तों मैंने परसों आपको बताया था कि 1 सितंबर से प्रवेश परीक्षा शुरू होने वाली है।
लेकिन एक सितंबर से प्रवेश परीक्षाएं शुरू होने के, के की तिथि आने के बावजूद अभी तक प्रवेश परीक्षाएं शुरू सॉरी प्रवेश प्रक्रिया शुरू नहीं हो पाई है। तो प्रवेश प्रक्रिया पता नहीं कब शुरू होती है, इसका अभी तक कुछ पता नहीं है। यहाँ पर वो साफ साफ जो है दिया गया है कि कॉलेज में कोई भी पूछताछ काउंटर न होने के कारण पहली बार डिग्री कॉलेज की दहलीज पर कदम रखने वाले छात्रों का को कोई भी जानकारी देने वाला नहीं है। ठीक है, तो अभी पता नहीं कब ये प्रवेश परीक्षाएं शुरू होंगी और कब ये कार्य सुचारू रूप से चलेगा, अभी इसकी कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं आई है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं यही आपको बताना चाहता था कि ये परीक्षाएं 10 सितंबर से होनी है। तो आप लोग अब एक गुट यहाँ पर एबीवीपी ने हंगामा किया था कि परीक्षाएं स्थगित कर दी जाए, लेकिन दूसरे गुट ने और कुछ बच्चों ने धरना प्रदर्शन किया कि परीक्षाएं करा दी जाए। तो अब 10 सितंबर से परीक्षाएं होंगी, तैयार हो जाएं। आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। इस वीडियो में इतना ही है, अगले वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद।